दिल्ली में NDA की बड़ी बैठक शुरू हो गई है। pm modi की अध्यक्षता में यह बैठक हो रही है, जिसमें NDA के 38 घटक दलों के नेता शामिल हैं। बिहार से पूर्व सीएम जीतनराम मांझी, Chirag पासवान, पशुपति Paras, उपेंद्र कुशवाहा शामिल है और साथ ही बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत NDA के सभी बड़े नेता मौजूद हैं। बैठक में 2024 की रणनीति पर चर्चा की जा रही है। तो तस्वीरें आपके सामने हैं। दिल्ली में बैठक हो रही है, NDA की बड़ी बैठक शुरू हो गई है। pm modi की अध्यक्षता में ये बैठक हो रही है, जिसमें NDA के 38 घटक दलों के नेता शामिल है। बिहार से पूर्व सीएम जीतन राम मांझी भी शामिल हैं। अगर बात करें Chirag पासवान की तो वो भी शामिल हैं। पशुपति Paras और उपेंद्र कुशवाहा भी इस मीटिंग में शामिल हैं। साथ ही बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत NDA के सभी बड़े नेता मौजूद हैं। तो बैठक में 2024 की रणनीति पर चर्चा की जा रही है। तो NDA में, दिल्ली में NDA की बड़ी बैठक शुरू हो गई है। pm modi की अध्यक्षता में ये बैठक होने वाली है और हो रही है, माफ कीजिएगा, जिसमें NDA के 38 घटक दलों के नेता शामिल हैं। बिहार से पूर्व सीएम जीतन राम मांझी, Chirag पासवान, पशुपति Paras और उपेंद्र कुशवाहा शामिल हैं और साथ ही बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत NDA के सभी बड़े नेता मौजूद हैं। तो तमाम जानकारी के लिए संपादक अशोक मिश्र जी इस वक्त जुड़ चुके हैं हमारे साथ। अशोक जी, NDA की बैठक शुरू हो चुकी है दिल्ली में। अभी थोड़ी ही देर पहले हमने 5 बजे न्यूज रूम लाइव में भी दिखाया था कि विपक्षी एकता दल की यानी कि इंडिया की बैठक भी समाप्त हो गई है और जस्ट तुरंत बाद NDA की बैठक, क्या समझा जाए, बैक टू बैक बैठक है दोनों दलों के, दोनों मजबूत दल है, NDA भी और अब यहाँ इंडिया भी, क्या समझते हैं इससे?
की बैठक आज ही हुई है मतलब और हो रही है।
जी।
विपक्षी दलों की जो बैठक थी वो समाप्त हो चुकी है और उसके तुरंत बाद NDA गठबंधन की बैठक हो रही है। आपने देखा निशु की विपक्षी दलों की जो एकजुटता थी वो बेंगलुरु में देखने को मिली और एक नए गठबंधन यानी कि यूपीए गठबंधन से इतर अब इंडिया गठबंधन बना है, यानी कि विपक्षी दलों की एकजुटता अब इंडिया के नाम से जानी जाएगी। दूसरी तरफ NDA गठबंधन की बैठक शुरू हो चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में ये बैठक हो रही है और इसमें 38 दलों के नेता इसमें शामिल हो रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि महागठबंधन यानी कि विपक्षी दलों की जो बैठक हो उसमें भी बिहार की अहम भूमिका रही है। नीतीश कुमार ने विपक्षी एकता की मुहिम चलाई थी और विपक्षी दलों की जो बैठक बेंगलुरु में हुई उसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी प्रसाद यादव और इसके अलावे वामपंथी दलों के भी नेता शामिल हुए थे। अभी महा NDA गठबंधन की जो मीटिंग चल रही है इसमें भी आप ये देख लीजिए कि तीन प्रमुख दल जो अभी नए नए NDA में शामिल हुए हैं, जिसमें उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी और Chirag पासवान की पार्टी है, वो है। इसके अलावा पशुपति कुमार Paras की राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी है, वो इसमें शामिल हो रही है। तो ये दोनों की तरफ से ताकत की जोर आजमाइश हो रही है और अंकों पर भी के अंकों के खेल में भी कहिए कि NDA गठबंधन भारी है। जहां 26 दल बेंगलुरु में जुटे थे, उनके प्रतिनिधि जुटे थे और विपक्षी दलों की एकता का वहां पे सूत्रपात हुआ, वो मंत्र फूके गए। तो अभी 38 दल दलों की बैठक, उनके नेताओं की बैठक NDA गठबंधन के तहत हो रही है और बैठक अभी शुरू हुई है। इस बैठक में देखना होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी NDA नेताओं को क्या मंत्र देते हैं और विपक्ष के का जो आज फैसला है, विपक्ष का जो नया गठबंधन है, उस गठबंधन को वो किस रूप में लेते हैं। लेकिन इतना जरूर कह सकते हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारी में देश के सभी दल लग चुके हैं और ये दो भाग में बढ़ चुके हैं। एक तरफ अगर NDA है तो दूसरी तरफ इंडिया है और इसके पीछे मकसद यही है कि विपक्षी दल जहां चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी और बीजेपी को सत्ता से बेदखल करें, और चूंकि पिछले दो चुनाव में, लोकसभा चुनाव में, चाहे 2014 का लोकसभा चुनाव हो या 2019 का लोकसभा चुनाव हो, इसमें विपक्षी दल बुरी तरह से पराजित हुए हैं। खास करके कांग्रेस को भी भारी पराजय का मुंह देखना पड़ा है। तो वैसी परिस्थिति में कांग्रेस भी इस बार चाहती है कि विपक्षी एकता के ही बलबूते नरेंद्र मोदी को केंद्र की सत्ता से बेदखल किया जाए।
जी। जी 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 जी
दूसरी तरफ दूसरी तरफ एनडी NDA के समक्ष भी एक चुनौती है, जो लगातार दो बार बीजेपी सत्ता में आसीन है, प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी लगातार नौ वर्षों से काबिज हैं, तो उनके साथ भी एक चुनौती है कि क्या 2024 में फिर से बीजेपी की सत्ता में वापसी होगी, क्या NDA की सत्ता में वापसी होगी, प्रधानमंत्री के रूप में फिर नरेंद्र मोदी तीसरी बार शपथ लेंगे।
बिल्कुल अशोक जी, बने रहिए, हम आपसे आगे भी जानकारी लेंगे।